नमस्कार सभी को आप सब का स्वागत है अर्नाचा टुटे नियूस चैनल में कुछ दिन पहले आप सबने देखा होगा हमने एक रिपोर्ट बनाया था वेसका मिंग डिस्रिक्स है जहां पर एक गाओ के लोग 30 साल से गवर्मन के एशुरेंस को पूरा होने का इंतिजार कर रहे हैं और मैं बता दू कि वो गाओ है वांगो जो बोमदिला हेटकौर्टर से कुछी किलोमेटर पहले पड़ता है वहां के लोगों ने गवर्मन कॉलेज बोमदिला को बनाने के लिए 70 एकर जमीन फ्री ओफकोर्स उन्हेंने दोनेट किया था बस जो कंसर्न ऑथरिती है या फिर डिपार्टमेंट और गवर्मन के तरफ से एक एशुरेंस दिया गया था कि कोलेज का कंस्ट्रॉक्शन के दोौरान उन्हें काम दिया जाएगा और कंपलीशन के बाद उन्हें फोर्ट जए जौप दिया जाएगा एकन मैं बतादू जैसे और मैंने मैं इन्संट करेदी है कि 30 साल से भी जाधा हो चुका है अभी तक उन्हें ना ही काम दिया गया है, ना ही उन्हें जॉब दिया गया है, और कई बार एस्वर्एंस दिया गया है, और मैं पता दू कि लास्ट तेम जब हम ने रिपॉर्ट बनाया था, तो हमने वहां के डॉनर से कम, उनके सोसाइटी के चेर्मेंट से हमने इंटर्व्य लिया था तो उनके तरफ से का गया था कि 2021 को जब CM Khandu College में उन्हों as a guest आये थे तो उनके तरफ से एक representation उन्होंने समीट किया और उनको CM Khandu के तरफ से एक स्वेशनेश दिया गया था कि जल से जल उनका जो समीट किया जाएगा बावजूद उसके अभी 2021 से 2023 कोई अपडेट नहीं है जिसके चलते हम रिपोर्ट बना रहे थे और हाली में हमें मोका मिला CM Khandu से कौशन करने के लिए तो हमने उन्हें कौशन किया तो देखिये उन्हें क्या कहना था ये बुद्दा को लिए मोमदीना गौवर्मेंट कोलेज जो है वो वंगो बस्ती जो में मिसकामी के तरफ से डोनेट के ता फ्री ओकोस सेविंटी एकर उन्हें डोनेट के ता और लास्तेम जब आपने विजीट किया था आपकी तरफ से उन्हों नहों ने रिप्रसेंटेशन आपको समीग जहाए कि उनका जो भी तरफ से बाते रखी यह थे कि काम दिया जाएगा अभी तक कुछ अप्रेड देए तीस साल से जादा हो देखे उसका तो और अगर हमको जो भी दिया है तो मैं डिपार्टमेंट को वहां पे मार्क करके बेजा है कि उसको एक्जामीन करके फिर फाइल में य ही होगा तो डिफिनेटली वहां का जो कंसर्ण कोमिशनर है वह एक्जामीन करके हमारे और पे लेके आएगा और अगर जो पहले हुआ है तो डिफिनेटली जो में स्टेट गोर्मेंट ने जो वादा किया है वह हम लों का ही ड्यूटी है उसको उसको लोगों तब उसको नहीं किया गया है तो इसी सिलसिले में हमने वहां के लोकल जेट पीम कम और डॉनर से हमने चर्चा की की सीम खंडू के एशोरेंस पर उन्हें क्या कहना है तो देखिया हमारा रिपोर्ट मैं सीम सर ने कहा है कि आप लोगों को डिमांड है वो जल्दी फुल्फिल करेगा ग तो ऐसे दोनर हम बोलेगा कि सीम सर ने जो भी वादा किया है वो फुल्फिल कर देने साथ है क्यूंकि हम लोग यह 30 यर से भी जादा हो गया 1997 को दिया था और साथ में हमारा MTS का सर्विस के लिए हम लोग बस्ती को देने के बाद था वो फुल्फिल कर दीजे सार तो हम लो से लिए सेसे ने सीम घडdı का था तो एक विल्फिल 's princes को मेंभल दिया था तो सब्सक्रण को हम लोग OS vidéo कर भी जिसे सब्सक्राइग Walker सब्सक्राइब किeken ओरने सब्सक्राइब कर द changes performance कर देगा सार। इसलिए में आपना वाया को निबाइए है और हम लोग कुछ दुख तगलिब है फिल्म कर दीजिए सार अभी जैसे आप सब ने देखा कि कैसे गाउं के लोग तीस साल गुजर जाने के बावजुद भी गवर्मेंट से उमीद बनाए रखें तो देखना यह होगा कि सीम खांडू का जो एशुरेंस से वह फुल्फि ही रह जाता है